हम एक्चुअल में इतने कन्फ्यूज़ हो गए हैं, ठीक है? मतलब हम समझ ही नहीं पाते। हम रिश्ता ब- खोने के बाद हमें रियलाइज़ होता है कि अरे व- यार ब- वो इंसान मेरे लिए कितना ज़रूरी था। हम अपने होश-हवास एक समय के लिए आके भूल जाते हैं और हमको स- एक समय पर ये लगता है कि ये इंसान हमारी ज़िंदगी से चला जाए और जब वो चला जाता है, तब हमें रियलाइज़ होता है कि यार वो इंसान तो मेरी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी था। ऐसा क्यों होता है?
देखिए अ हर सुंदर चीज़ आपको खोने के बाद ही पता चलती है। कब? बाहरी सुंदरता नहीं, जिसकी भीतरी सुंदरता होती है। अक्सर ऐसा होता है कि जब चीज़ें आपसे दूर जाती हैं या तो वो आपको बड़ी सहजता से मिल गई हैं, आप उसके योग्य थे नहीं, लेकिन आपको मिल गई।
हुँ।
तब ऐसा होता है क्योंकि आपको उसकी कद्र नहीं होती है। हमारा जो जीवन चल रहा है, उस जीवन मार्ग में सबसे बड़ा रोल है इनका।
हुँ।
जब ये मानते हैं, तो रिश्ते बड़े अच्छे से चलते हैं। उसमें ये नहीं होता छूटने का भी भय नहीं है।
हुँ, ओके।
एक बात होनी चाहिए मन में कहते हैं ना ज़िंदगी में ज़िंदगी का राज़ पाना चाहिए, ज़िंदगी में ज़िंदगी को मुस्कुराना चाहिए। लेकिन ज़िंदगी में ज़िंदगी की शर्त अगर पूरी ना हो, तो ज़िंदगी को ज़िंदगी से रूठ जाना चाहिए।
या आपको ज़िंद- हाँ।
साथ ही ऐसा ही होता है।
हुँ, या आपको ज़िंदगी में ब- समर्पण करना चाहिए।
बिल्कुल। हाँ।
अध्यात्म दुनिया का सबसे सुंदर वाक्य मेरे को यही लगता है कि जब तक आप अपने रिश्तों में, अपने काम में, ठीक है?
बिल्कुल कह सकते हैं। हाँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
अपने अ, चाहे बाहरी या अंदरूनी किसी भी जब तक आप समर्पण नहीं दोगे, तब तक आपको मुझे लगता है कि प्र- किसी भी चीज़ की प्राप्ति नहीं होगी।
हाँ।
आपका।